हेलो दोस्तों, bosch कंपनी का चौदह इंची cutting machine model number G C O two hundred. इस video में हम आपको bosch कंपनी का चौदह इंची काटिंग मशीन के बारे में डिटेल्स में कुछ जानकारी बताएंगे। तो इसमें जो कार्बन होल्डर है ना, ख़राब हो गया था, तो ये चेंज करना है। मैंने ऑर्डर दिया था, आ गया है। और इसमें आर्मेचर भी ख़राब है, तो आर्मेचर मेरे पास नहीं था, तो आर्मेचर भी आ गया है। आर्मेचर चेंज करके दिखाएंगे। मशीन के बारे में डिटेल्स जानकारी आपके साथ हम शेयर करेंगे। bosch कंपनी का जो चौदह इंची काटिंग मशीन है, बहुत ही लाइट मशीन है। हम आपको ऐसे बताएंगे तो आपको विश्वास नहीं होगा, तो खोल के आपको बताएंगे। मशीन में सभी जो प्यार पास है ना, बहुत ही लाइट है। आपको हेवी काम करना है तो bosch कंपनी का मशीन नहीं खरीदोगे तो अच्छा होगा। क्यों अच्छा नहीं है, हम आपके साथ इस video में बहुत सारे जानकारी आपके साथ शेयर करेंगे। तो पहले मशीन को हम ओपन करते हैं। ये मशीन में जो आर्मेचर यूज़ होते हैं ना, बहुत ही छोटे हैं, Bearing भी छोटे होता है। और एक चीज़, इसमें आगे वाला जो हाउसिंग है ना, हाउसिंग में जो नाट मतलब स्क्रू यूज़ होते हैं ना, वो भी बहुत छोटे हैं। और बहुत बार क्या होता है, छोटे होने की वजह से हाउसिंग बार बार खोल जाता है, वाइब्रेशन में होने लगते हैं। और एक प्रॉब्लम होता है, उसमें जो थ्रेड है ना, ख़राब हो जाता है। कभी कभार थ्रेड को वेल्डिंग करने के बाद फिर से थ्रेड करना पड़ता है। तो आपको हिटाची bosch का हिटाची डिवॉल्ट कंपनी मशीन में ऐसे प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। bosch कंपनी मशीन में आपको ऐसे प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। क्यों देखने को मिलेंगे, हम आपके साथ शेयर करेंगे। इस video में आप सभी जानकारी आपके साथ हम शेयर करेंगे, तो video को पूरा देखिए। हम धीरे धीरे करके आपको सभी जानकारी डिटेल्स में बताएंगे। तो इसमें Bearing प्लेस थोड़ा प्ले हो गया है, तो हमें उसको ठीक करना है। जब इसको फिटिंग करेंगे डेंडाइट से बढ़िया से फिटिंग कर देंगे। तो इसमें फील्ड कॉइल देखिए, फील्ड जो है ना बहुत ही ज़्यादा घिस रहा है। तो इसमें घिसने का वजह दो है, Bearing प्लेस थोड़ा प्ले है और एक चीज़ इसमें पीछे वाला जो राबर है ना वो ख़राब हो गया है, इसी वजह से इसमें ऐसे आर्मेचर घिस रहा है। ये मशीन पहले किसी ने repair किया था, मेरे पास repair कर लेके आया है, तो हम इसमें जो भी छोटे बड़े प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करेंगे। आप Bearing का साइज देखिए, पीछे वाला Bearing जो है ना 608 बहुत ही छोटे Bearing है, सभी को पता होता है। जितने भी powertools machine है सबसे कॉमन Bearing 608 होता है। Angle grinder, cutter machine, marble cutter machine, पाँच इंची cuttermachine, जो भी मशीन है सभी मशीन में 608 Bearing कॉमन होता है। इसमें जो आगे वाला Bearing है सभी मशीन जैसा इसमें भी बड़े Bearing यूज़ किए हैं। हेवी ड्यूटी जो मशीन होता है 6202।
देखिए GCO200 मैंने आर्मेचर नया ले लेते हैं, मेरे पास नहीं था तो ख़त्म हो गया था। हम bosch कंपनी का मशीन कम ही repair करते हैं, क्यों मेरे को पसंद नहीं है। बहुत ही लाइट मशीन होता है, आप जितने भी अच्छे से इसको repair कर दो ज़्यादा दिन तक चलता नहीं है। मेरा जो नाम है ना ख़राब हो जाता है। इसी वजह से हम bosch कंपनी का जो चौदह इंच कटिंग मशीन कम repair करते हैं। मैंने उसको बोला था हम इसको repair कर नहीं पाएंगे, अच्छा मशीन है। और उसने बोला जितना भी दिन चले आप repair करके दो। तो देखिए इसमें जो आर्मेचर मेरे पास दोनों आर्मेचर हम ले लिए, तो पुराना वाला आर्मेचर हम रख लेते हैं, नया आर्मेचर इसमें फिट करेंगे। आपको और एक चीज़ बता देते हैं, ये जो bosch कंपनी का मशीन है ना, इसमें जितने भी यूट्यूबर है आपको उसमें Bearing जो फिटिंग करते हैं ना, गलत Bearing फिटिंग हो रहा है, तो आपको एक चीज़ बता देते हैं, ये जो मशीन है ये बहुत ही लाइट मशीन होता है और इसमें थोड़ा सा वाइब्रेशन में मशीन में आपको फील घिसा घिस सकता है, क्यों इसमें जो फील होता है ना स्क्रू से नहीं कसा जाता है, उसमें एक पत्ती से उसको बैठा के उसको लॉक करके रखते हैं। और इसमें पीछे वाला Bearing भी बहुत छोटे हैं। तो इसमें देखिए हम टू व्हीलर बाइक में ये Bearing ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। एस्केप कंपनी ने इसमें टू व्हीलर बाइक के लिए ये Bearing तैयार किया है। तो ये Bearing आप मार्केट में एक सौ बीस रुपये में खरीद सकते हो। आपको ओरिजिनल Bearing डालना है, एस्केप वाला Bearing ही अच्छा होता है। और छोटे जो Bearing है ना, ये Bearing छोटे हैं, six zero eight S F का एस्केप कंपनी का जो Bearing है ये एक सौ अस्सी रुपये में आपको खरीदना है। आप सोचो छोटे Bearing है, आपको एक सौ अस्सी में खरीदना है। और एस एच कंपनी का जो लो चाइनीज़ वाला Bearing है ना, बहुत ही लो बजट में मिल जाएंगे, बीस रुपया में हम खरीदते हैं। और ये एक सौ अस्सी में हम खरीदते हैं, क्यों पता है? ये बहुत ही हेवी होता है, बहुत ही हेवी काम में यूज को यूज़ किए जाते हैं। छो-, छोटे Bearing में बहुत ज़्यादा लोड पड़ते हैं। सभी ने क्या करता पता है, सस्ते वाला जो भी मार्केट में Bearing खरीदने को मिलते हैं वही Bearing इसमें फिट कर देते हैं। तो ऐसे फिट करने से मशीन जब भी लोड में चलेगा ना, वो Bearing जल्दी जल्दी ख़राब हो जाएगा, उसमें आर्मेचर फील घिसता रहेगा। तो हम सभी को एक चीज़ बता देते हैं, आप चौदह इंची कटिंग मशीन जब भी repair करते हो उसमें अच्छे क्वालिटी का जो Bearing मार्केट में आते हैं, तीन ही Bearing मार्केट में अवेलेबल होता है, एस्केप, एनबीसी, फैग, तीनों में कुछ भी Bearing आपको डालना है। सबसे बेस्ट तो एस्केप होता है, नहीं मिलता है तो एनबीसी डालिए, फिर भी नहीं मिलता फैग डालिए। तो तीनों Bearing आपको चूज़ करना है और आपको two R S bearing fitting करना है, डबल जेड Bearing अच्छा नहीं होता है। तो पीछे वाला Bearing, आगे वाला Bearing, दोनों Bearing हम फिटिंग कर लेते हैं। तो आपको और एक चीज़ बता देते हैं, पीछे वाला जो Bearing है ना, उसमें जब आपको ओपन करना है उसका केस रहता है, ओरिजिनल में केस रहता है, और जो डुप्लीकेट आर्मेचर मिलते हैं उसमें भी कभी कभार केस में मिलते हैं, कभी कभार नहीं मिलते हैं। केस में जो मिलते हैं ना, केस क्या होता है आपको समझा देते हैं। पीछे वाला जो फाइबर है ना वो थोड़ा अलग टाइप के होते हैं। ओरिजिनल आर्मेचर आपके पास रहेगा तो आप उसको देख पाओगे। देखिए इसमें है, तो उसमें Bearing फिटिंग कर देंगे ना, पुलर पकड़ नहीं पाओगे। तो आपको Bearing को पहले तोड़ना है, उसके बाद वाइस पुलर से इसको पकड़ के आपको खोलना है, नहीं तो आपको खोलने पाओगे उसमें जो केस है ना, ब्लैक कलर का जो फाइबर का केस रहता है वो टूट जाएगा, तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। तो इसमें हम पीछे वाला जो रबर है उसको बाहर कर लेते हैं, वो थोड़ा ख़राब हो गया, आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। जो repair करते हैं ना उसको सभी जो पेयर पास है उसको बारीकी से देखना है, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा तो आपको उसको चेंज करना है, नहीं तो मशीन बहुत ही ज़्यादा आर्मेचर के साथ फील्ड घिसता रहेगा और हीट भी होगा, जल्दी जल्दी आर्मेचर ख़राब हो जाएगा। पीछे वाला जो Bearing के साथ रबर बैठते हैं ना, वो रबर बॉडी में रह जाता है, तो आपको ऐसे कुछ रॉड के मदद से आपको बाहर कर लेना है। तो इसमें जो रबर है ना वो ख़राब हो गया है, तो इसी वजह से बहुत ही ज़्यादा घिस रहा था। तो इसमें जो रबर है ना कितना ज़्यादा ख़राब हुआ हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए एक साइड से कटिंग हो गया है, देखिए एक साइड से कट हो गया है। देखिए ये जो bosch कंपनी का रबर है आपको ओरिजिनल डालना है, जो मार्केट में सस्ता वाला रबर मिलता है वो फिटिंग नहीं होगा। तो इसमें बढ़िया से हम साफ़ सफाई कर लेते हैं। मेरे पास
नए रबर नहीं था, ख़त्म हो गया था। मशीन से रबर निकाला है, bosch कंपनी का ओरिजिनल रबर है, वही रबर इसमें फिटिंग करेंगे। मैंने पहले बढ़िया से देखा होगा तो मैं ऑर्डर दे देता। bosch कंपनी का मशीन तो बहुत ही अच्छे हैं, ये मशीन बहुत ही लाइट कंपनी ने बनाया।
मेरे जो चंद्रकोना रोड मैं जहाँ पे रहता हूँ ना, देखिए यहाँ पे जो केस आपको दिखा रहे हैं, देखिए कंप्यूटर के बाद में एक फाइबर का केस दिखाई देता है। देखिए इसमें जो रबर ख़राब हो गया ना, ये रबर पुराना है तो ठीक है, तो इसी को हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। देखिए बड़े से फिटिंग हो गया, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो हमें Bearing प्लेस बड़े से फिटिंग करना है, डेंडेट डालने के बाद हम बड़े से फिटिंग करेंगे। मेरे जो जहाँ पर हम रहते हैं यहाँ पे चंद्रकोना रोड में, यहाँ पे बॉडी गैरेज बहुत है, जो लॉरी ट्रक, जो बारह चक्का चौदह चक्का जो लॉरी होते हैं ना, उसमें बॉडी तैयार होते हैं। तो बहुत ही हेवी ड्यूटी काम में मशीन यूज़ करते हैं। यहाँ पे bosch कंपनी का मशीन ज़्यादा यूज़ नहीं होते हैं, हिटाची डिवॉल्ट कंपनी का मशीन ज़्यादा यूज़ होते हैं। हिटाची कंपनी का मशीन बहुत ही ज़्यादा यूज़ होते हैं और डिवॉल्ट थोड़ा महंगे होता है तो कम यूज़ होते हैं। bosch कंपनी का मशीन जल्दी ख़राब हो जाता है और मेरे को पसंद भी नहीं है। उसमें जो भी पेयर पास दिया बहुत ही लाइट है और लाइट मशीन में हम काम करेंगे तो जल्दी जल्दी ख़राब हो जाएगा। हम जितने अच्छे से भी उसको repair कर दो ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा, उसके बाद आपका जो नाम है ना ख़राब हो जाएगा।
तो आप सभी ने अपना गलती तो मशीन का गलती कोई नहीं देखेगा, जो repair करते हैं उसका गलती देखेगा, बोलेंगे आपने repair कर दिया, इतना पैसा ले लिया, फिर भी मशीन एक महीना नहीं चला, और आर्मेचर जल गया, फील्ड जल गया। तो वो मशीन लाइट है, हेवी काम के लिए हम यूज़ करेंगे तो जल्दी जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो हमें मेरा जो नाम है उसको बहुत ही प्यारा है, तो हम कोई काम कभी नहीं करते। जो लाइट होता है हम बोल देते हैं आपका मशीन हम repair नहीं कर पाएंगे, मशीन बहुत ही लाइट है और वो मशीन हेवी काम के लिए तैयार नहीं किया है। तो क्यों नहीं है तैयार किए है, आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। जो भी डिटेल्स मेरे को पता है आपके साथ हम शेयर करेंगे। ये आर्मेचर बहुत ही छोटे हैं, Bearing भी बहुत ही छोटे दिए हैं और आगे वाला जो स्क्रू है वो भी बहुत छोटे दिए हैं। हेवी ड्यूटी मशीन, उसमें हेवी सभी को पार्ट्स को होना चाहिए, नहीं तो हम हेवी काम में उसको यूज़ नहीं कर पाएंगे। देखिए हम बड़े से फिटिंग कर लेते हैं। रबर खोल के हमें इसको ठोकना है, नहीं तो रबर ख़राब हो जाएगा। तो धीरे से ठोक के हम बड़े से फिटिंग कर लेते हैं। उसके बाद रबर कैप फिटिंग करने के बाद आपको घुमा के भी चेक करना है, बड़े से मूव कर रहा है। कभी कभार बहुत ज़्यादा डेंड्राइट डालने से जब भी Bearing को फिटिंग करते हैं टाइट हो जाता है, बड़े से घूम नहीं पाते हैं। तो फाइबर जो बॉडी है ना, बॉडी का जो वायर है थोड़ा अलग से वो फिट होता है। आपको बढ़िया से फैन गार्ड के साथ फिटिंग करने के बाद आपको मशीन को फिटिंग करना है। उसके बाद बढ़िया से फिटिंग करने के बाद आपको घुमा के चेक करना है, बढ़िया से मूव कर रहा है। इसमें जो फील्ड कॉइल रहता है ना, अलग से फिटिंग होते हैं। दूसरे जो भी मशीन है उसमें फील्ड कॉइल अलग से फिट होते हैं, तो उसमें फील्ड कॉइल में दो स्क्रू से बढ़िया से टाइट किए जाते हैं। सी सी फोर्टीन एस टी डी और जो हिटाची कंपनी का, डीएल कंपनी का जो भी मशीन है उसमें आपको बहुत बढ़िया से टाइट करते देखा देगा। Bosch कंपनी मशीन में ऐसे टाइट नहीं होते हैं। तो आपको फिटिंग करने के बाद बढ़िया से चेक कर लेना है, बढ़िया से फिटिंग नहीं हो रहा है तो फिर से हमें खोल के फिर से उसको बढ़िया से देखने के बाद बढ़िया से फिट करते हैं। तो उसमें कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा तो हमें इसको देखना है, उसको बढ़िया से फिटिंग करना है। तो मेरा जो रियल काम है वही आपके साथ हम शेयर करते हैं। तो video बनाने के लिए कुछ भी video हम नहीं तैयार करते हैं, मेरे पास इतना समय नहीं होते हैं। तो इसमें बढ़िया से फिटिंग नहीं हो रहा है, हमें चेक करना पड़ रहा है उसमें क्या हुआ है। तो हम देख लेते हैं उसमें क्या हुआ है। Bearing तो बढ़िया से घूम रहा है, फिर भी मशीन बढ़िया से फिटिंग क्यों नहीं हो रहा है। तो कभी कभार क्या होता है कि Bearing जब भी फिटिंग करते हैं ना, ज़्यादा नीचे चला जाने से Bearing कभी कभार लॉक हो जाता है, तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो हम वही चेक कर रहे थे। तो इसमें जो वायर है उसको बड़े से फिटिंग करने के बाद हम फैन गार्ड के साथ उसको फिटिंग करके बड़े से फिटिंग करने के बाद देखना है बड़े से मूव कर रहा है। मूव नहीं करेगा तो फिर से खोलना है।
तो छोटे छोटे जो भी गलती है उसको हमें सुधार करना है। तो इसमें आर्मेचर में कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा तो वो भी हमें चेंज करना है। देखो कभी कभार आर्मेचर भी प्रॉब्लम होता है। एक आर्मेचर कभी फिटिंग किया बढ़िया से फिटिंग नहीं हो रहा, दूसरे आर्मेचर फिटिंग किया बढ़िया से फिटिंग हो गया, तो वो आर्मेचर भी दूसरे मशीन में बढ़िया से फिट हो जाता है। ऐसे नहीं है वो उसको हम फिटिंग नहीं कर पाएंगे, कभी कभार होता है। तो बढ़िया से हम वायर को फिट कर लेते हैं, उसके बाद मशीन को थोड़ा फास्ट में फिटिंग कर लेते हैं। तो मैंने जितने भी काम करते हैं ना, तो मेरे शॉप में bosch कंपनी का जो मशीन है बहुत ही कम repair करते हैं, इसी वजह से आपको video नहीं दे पाया था। ये मशीन आया था तो हम आपको दिखा दिया बढ़िया से फिटिंग। इसमें एक प्रॉब्लम हो रहा था, मैंने पहले इसको देखा नहीं था। तो आगे वाला हिस्सा ना बहुत ही ज़्यादा प्ले हो रहा है। तो प्ले होने का वजह क्या है हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इसमें जो हेवी वाशर दिए है ना, सी सी फोर्टीन ए शेप जो पुराना मॉडल है, ऐसे आपको बड़े देखने को मिलेंगे। तो इसमें बड़े दिए हैं वो तो अच्छा है। तो इसमें वाशर नहीं रहेगा तो जल्दी ख़राब होने का चांस नहीं रहेगा, आ, अच्छा होता है। और उसमें जो जहाँ पे क्या होता है, हम व्हील को बैठाते हैं ना, उसमें पत्ती का लॉक सिस्टम है ना, बहुत बड़े से बड़े होते हैं, बड़े से पकड़ते हैं। आप एक चीज़ देखना, इसमें जो स्क्रू यूज़ किए हैं ना बहुत ही छोटे हैं। तो आपको ऐसे दिखाएंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो हम आपको कुछ चीज़ दिखाते हैं, डिटेल्स में कुछ दिखाते हैं। देखिए ये हाउसिंग है, तो हाउसिंग है, तो हाउसिंग में हम स्क्रू को फिटिंग कर रहे हैं। आप बड़े से देखना है video को। तो देखिए हाउसिंग में इतना चला गया, उसके बाद स्क्रू कितना बाहर आ रहा है दिखाई दे रहा है ना, बहुत ही छोटे हैं। देखिए हम आपको झूठ कुछ नहीं दिखा रहे, जो रियल में सच है, इतना होना चाहिए था, इसमें इतना नहीं है, बहुत ही छोटे हैं। आप सोचो इतना बड़ा मशीन है फिर भी इसको कितना छोटा दिया कंपनी ने, क्या सोच के दिया है मेरे को तो दिमाग में नहीं आ रहा है। तो आपको आ रहा है तो कमेंट में बताना, आपको विश्वास नहीं था मेरा बात को आप खोल के देखना, उसके बाद मेरे को बताना। इसमें Bearing प्लेस बहुत ही प्ले हो गया, हमें उसको बढ़िया से साफ सफाई करना है, उसके बाद डेंडाई डाल के बढ़िया से फिटिंग करना है, नहीं तो ऐसे फिटिंग कर देंगे तो, तो ये Bearing प्लेस जब भी ख़राब हो जाता है ना, आपको बहुत ही ज़्यादा प्ले रहेगा तो आपको चेंज करना है, नहीं तो मार्बल डस्ट से आप करके देख सकते हो, नहीं तो डेंडाइट डाल के फेविक्विक डाल के बढ़िया से फिटिंग करने के बाद मशीन को फिटिंग करना चाहिए, नहीं तो मशीन बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन करेगा, जल्दी जल्दी ख़राब भी हो जाएगा, आप काम भी बढ़िया से कर नहीं पाओगे। तो गियर हम फिटिंग करके थोड़ा घुमा के चेक कर रहे हैं, मशीन बढ़िया से मूव हो रहा है, देखिए बढ़िया से मूव हो रहा है। आपको जो आर्मेचर है वो भी घुमा के आपको चेक कर सकते हो।
तो आप उंगली से इसको घुमा के देख लेना, आर्मेचर बड़े से मूव हो रहा है, मशीन बड़े से फिटिंग हो गया है। तो हम हाउसिंग को बढ़िया से साफ़ सफाई कर लिया, video थोड़ा बड़ा हो गया था। तो उसके बाद हम डेंडाइट डाल लेते हैं। डेंडाइट बढ़िया से डालने के बाद हम इसको बढ़िया से फिटिंग करेंगे। इसमें जितना प्ले है कम हो जाएगा। तो आपको देखना है उसमें कितना प्ले है, ज़्यादा प्ले रहेगा तो आप फेविक्विक डालना, कम प्ले हुआ तो आप डेंडाइट से चिपिंग कर लेना। तो मेरे पास डियोल कंपनी का जो मशीन है अभी तक लेके नहीं गया था, तो वो मशीन का जो स्क्रू है ना खोल के आपको दिखाएंगे वो कितना हेवी है। तो हम कुछ भी आपको झूठ नहीं बोलेंगे, जो सच है आपके साथ वही शेयर करेंगे। तो कहते bosch कंपनी का मशीन हम अच्छा नहीं है नहीं बोल रहे हैं, मशीन बहुत ही अच्छे है, लाइट काम के लिए बेस्ट होता है। कंपनी ने उसको हल्का क्यों बनाया पता है? ऐसे बहुत सारे काम होता है जहाँ पे हल्के मशीन अच्छा होता है, उसको ऊपर उठाना, उसको लेके जाने में बहुत ही इजी होता है। इसी वजह से bosch कंपनी का मशीन हर जो छोटे काम है, लाइट काम है, उसके लिए बहुत ही कारीगर है। और जो हेवी मशीन है बहुत ही हेवी होता है और वेट भी हेवी होता है, वो हेवी काम के लिए बेस्ट होता है। तो हमें इसको फिटिंग करना है, कुछ सॉकेट में हम ले लेते हैं। तो आपको और एक चीज़ बता देते हैं, आप कभी भी किसी को किसी चीज़ को फिटिंग करना Bearing के ऊपर आपको ठोकना नहीं है। तो गियर में कुछ सॉकेट देने के बाद आपको ठोकना है। Bearing के ऊपर ठोकेंगे तो क्या होगा, सैप के Bearing के ऊपर टक्कर आएगा, सैप खराब हो सकता है, लॉक भी हो सकता है। बाद में आपको Bearing खोलने में बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। बहुत सारे यूट्यूबर ने गलत इस्तेमाल करता है, Bearing के ऊपर ठोक देता है, उसके ऊपर सैप रख लेते हैं, कुछ भी रख के उसको ठोकते हैं। ऐसे आपको नहीं करना है। तो ऐसे करने से आपका ही नुकसान होगा, बाद में जब खोलोगे ना खोल नहीं पाओगे, आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ झेलना पड़ेगा। तो मैंने सॉकेट लेता हूँ, सॉकेट डालने के बाद उसको ऐसे कुछ सपोर्ट देने के बाद ठोक के इसको फिटिंग कर लेते हैं। बढ़िया से फिटिंग हो गया, क्योंकि अभी बढ़िया से मूव भी कर रहे हैं, उसमें प्ले भी नहीं होगा। तो हम आपको पहले कितना ज़्यादा प्ले हो रहा था, अभी प्ले नहीं है, देखिए उसमें प्ले नहीं है, बढ़िया से फिटिंग भी हो गया है। तो बढ़िया से साफ़ सफाई आप कर लेना, बढ़िया से हमें साफ़ सफाई कर लिया। उसके बाद हम थोड़ा ग्रीसिंग करने के बाद फिटिंग कर लेते हैं। इसमें हाउसिंग का दो स्क्रू रहते हैं, एक साइड का स्क्रू ख़राब हो गया है, थ्रेड ख़राब हो गया, तो हम उसको बड़े से फिटिंग नहीं कर पाएंगे। तो मैंने कुछ सोचा है, थ्रेड तो ख़राब है, हम उसको थ्रेड नहीं कर पाएंगे। थ्रेड करना है तो उसको बड़े थ्रेड करना है, उसको टैप से पहले डीलिंग डील करना है, थोड़ा ज़्यादा डील करना है, उसके बाद टैप से उसको थ्रेड बनाना है। नहीं तो वेल्डिंग करने के बाद उसको डील करने के बाद टैप चलाना है।
तो मैंने कुछ सोचा है, अंदर में फेविक्विक डाल देंगे, उसके बाद स्क्रू को थोड़ा कस लेंगे, थोड़ा देर के बाद वो सूख जाएगा, बड़े से चिपक कर रहेगा। और ये मशीन काम करने के बाद आप जो हेवी काम करेगा तो आपको बताएगा तो हेवी काम नहीं करेगा तो कर देगा, आपको बताएगा नहीं उसने हेवी काम किए हैं। तो आपको जो स्क्रू है ना छोटे हैं, आपको फेविक्विक डाल देना है कसने के बाद। मैं ऐसे करके छोड़ देता हूँ, मेरे पास पैचकस रहता है, हेवी पैचकस, उसी से हम खोल लेते बाद में। जैसे हम हाउसिंग फिटिंग कर लिए हैं तो उसमें स्क्रू डालने के बाद हम मशीन को फिटिंग कर लेते हैं। थोड़ा फास्ट में हम फिटिंग करते हैं। तो आपको हाथों से ऐसे डाल के बढ़िया से देखने के बाद बढ़िया से फिटिंग कर लेना। ये जो काम है थोड़ा तकलीफ देता है, आपको उंगली से आपको नाटों को एडजस्ट करना है, उसके बाद आपको कस लेना है। मैंने इसमें कुछ स्क्रू डाल लेता हूँ, इसका थ्रेड ख़राब हो गया है तो बड़े से नई फिटिंग होगा, तो इसमें फेविक्विक डालने के बाद हम इसको फिटिंग कर लेते हैं। तो मैं कैसे फिटिंग कर रहा हूँ आप देखिए, ऐसे आप, मैंने ऐसे काम चला लेता हूँ कभी कभार। तो फेविक्विक इसके अंदर डालते हैं, आज अंदर भी डाल देते हैं, उसके बाद तुरंत काम को कर लेते हैं, नहीं तो सूख जाएगा तो नाट अंदर तक नहीं जाएगा, तो बढ़िया से बैठ जाएगा। बाद में खोलने में थोड़ा कष्ट आएंगे तो हम इसको बाहर कर लेंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। हीट करने के बाद थोड़ा घुमा के बाहर कर लेंगे। बड़े से फिटिंग हो गया है तो हम उसको देख लेते हैं, बड़े से फिटिंग हो गया है। जो आसरण है उसको हम थोड़ा साइड में कर लेते हैं। उसके बाद मशीन को हम सीधा करने के बाद कार्बन होल्डर को हमें चेंज करना है। तो इसमें कार्बन होल्डर कभी कभार बहुत ज़्यादा हीट होने से साइड में जो फाइबर है ना उसमें के साथ चिपक जाता है, बड़े से बाहर नहीं होता है। देखिए ये bosch कंपनी का कार्बन है, ये ओरिजिनल कार्बन नहीं है, ये मार्केट में डुप्लीकेट कार्बन है। देखिए ये कार्बन क्वालिटी अच्छा है, तो इसमें जो प्राइस रहते हैं वो ऐसे ही दे देते हैं, और ओरिजिनल कार्बन में आपको स्कैनर जैसा दिखाई देगा, नीचे में रहते हैं। ओरिजिनल कार्बन में कभी लेके आएंगे तो आपके साथ शेयर करेंगे। तो ये होल्डर ओरिजिनल होल्डर नहीं है।
ओरिजिनल होल्डर ऐसे नहीं मिलते, सिंगल पैक में आपको मिलेंगे। ये ये जो होल्डर है ना, इसमें क्वालिटी बहुत ही अच्छे हैं। तो आपको दोनों होल्डर देख के लग रहा है दोनों बहुत ही अलग है। इसमें स्प्रिंग थोड़े मोटे हैं और बहुत ही पतले हैं। जो होल्डर है ना, होल्डर का स्प्रिंग ख़राब हो गया है, तो हमें स्प्रिंग भी चेंज कर सकते थे। तो हमें bosch कंपनी का डीलर से सामान खरीदना था। तो यहाँ पे हमें जहाँ पे हम सामान खरीदते हैं उसके पास यही होल्डर था, इसी वजह से ये होल्डर दे दिया है। तो हमें ये होल्डर से कम चलाना है। तो इसमें स्प्रिंग को हम ऐसे देख लेते हैं, बढ़िया से काम कर रहा है तो थोड़ा हम फास्ट में फिटिंग कर लेते हैं। video थोड़ा बड़ा हो गया था, इसमें थोड़ा स्पीड में हम आपको दिखाए, थोड़ा काट छाट भी किए हैं। तो आपको बढ़िया से फिटिंग कर लेना है। दूसरे साइड का कार्बन होल्डर भी हमें फिटिंग करना है। इसमें कनेक्शन नहीं आ रहा था, मेरे को पता नहीं चल रहा था इसमें क्या हुआ, तो मैं फिर से खोला था। इसमें एक कार्बन का जो होल्डर है ना, सामने से मुख थोड़ा बड़े हो गया है, लॉक हो रहा है, उसको बड़े से साफ़ सफाई करके हम फिटिंग कर सकते थे। बाद में कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता था, इसी वजह से हम मैंने चेंज कर दिया। मार्केट में बहुत सारे कंपनी का कार्बन डुप्लीकेट मिल रहा है, उसमें जो ओरिजिनल जो पैक है सेम देखने को लगेंगे। मार्केट में बहुत ही सस्ते में आपको दे देंगे, आपको लगेंगे ओरिजिनल है, ओरिजिनल नहीं है, डुप्लीकेट है। हिटाची कंपनी भी मिल जाएंगे, bosch भी मिलते हैं, डीओल्ड भी मिलते हैं। तो मेरे पास देखिए इसमें ये भी हम होल्डर को बाहर कर लिए, दूसरे होल्डर भी हम फिट कर लेते हैं। पहले जैसे फिट किया था ऐसे ही फिट कर लेते हैं। ऐसे फिट करने से बड़े से फिटिंग हो जाएगा। फिटिंग करने के बाद हम आपको चला के दिखाएंगे, मशीन बढ़िया से चलने लगेगा, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो हम ठोक के थोड़ा फिटिंग कर लेते हैं। बढ़िया से फिटिंग हो गया, हम सीरीज में टेस्ट कर रहे हैं, बढ़िया से चल रहा है। शॉक भी चेक कर लेते हैं, शॉक भी नहीं है। तो हम मशीन को डायरेक्ट लाइन में चला लेते हैं।
मशीन बड़े से चल रहा है, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, कार्बन भी स्पार्क नहीं दे रहा है। देखिए bosch कंपनी का हाउसिंग वाला जो स्क्रू है वही है, और ये पेचकस से इसको डबर से इसको फिटिंग होते हैं। तापड़ी कंपनी का टी ट्वेंटी एल, तो डीएल कंपनी का जो मशीन है D two eight seven two zero, वो मशीन का हाउसिंग का एक नाट हम खोल लेते हैं। तो नाट खोलने के बाद हम आपको दिखाएंगे कितने बड़े बोल्ट को यूज़ करते हैं। देखिए आप खुद देखिए कितने बड़े हैं। तो और एक चीज़ देखिए, इसमें दो वाशर रहते हैं बढ़िया से टाइट करने के लिए, एक पतले वाशर एक स्प्रिंग वाशर। और इसमें वाशर भी नहीं है, वाशर डाल देंगे तो और भी कम हो जाएगा। तो इसमें कुछ भी नहीं रहता है। तो आप, मैं जो आपको बताना चाहता हूँ तो आप तो इसको देख के आप समझ गए हैं तो आपको क्या बताना चाहते हैं। मशीन बहुत ही लाइट है, तो ये बहुत ही हेवी होता है, और हेवी काम के लिए हेवी मशीन आपको खरीदना है। मेरा video आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करके बताना मेरा video आपको कैसा लगा।